नमस्कार जी। आज हम बात करेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ Zomato रिव्यू। जो ये ज़ोमैटो करके ऐप और वेबसाइट है, इस पे जो काफ़ी सारे गेस्ट हमारे साथ जो हमारा खाना खाते हैं, चाहे वो डिलीवरी में खाएँ, चाहे वो रेस्टोरेंट में खाएँ, चाहे टेक अवे में लें, वो सारे गेस्ट हमारे रेस्टोरेंट्स के बारे में रिव्यू लिख सकते हैं। तो ज़ोमैटो जो ऐप और वेबसाइट है, उस पर से आप अपना खाना ऑर्डर कर सकते हैं, ये जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि जयपुर में या इंडिया की किसी भी सिटी में कौन सा रेस्टोरेंट कहाँ है, उनका मेन्यू कैसा है, उनके लोग उनके बारे में क्या कहते हैं। तो Zomato Reviews की अपनी बहुत बड़ी अहमियत है, ठीक है जी। देखिए, आजकल के ज़माने में अगर किसी को भी अमेज़ॉन की बात करते हैं या फिर फ़्लिपकार्ट की बात करते हैं या फिर आप ज़ोमैटो या स्विगी की बात करते हैं, कोई भी आदमी अगर कोई चीज़ खरीदना चाहता है या कहीं पे जाके खाना खाना चाहता है तो वो पहले रिव्यूज़ पढ़ना पसंद करता है कि भाई बाकी दुनिया उस रेस्टोरेंट, उस दुकान, उस आइटम के बारे में क्या कहती है। क्या कबाब्स इन इस कंपनी का खाना अच्छा है, क्या थाली एंड मोर की दाल बाटी बहुत बढ़िया है। तो आदमी जानना चाहता है कि भाई जो मैंने सुना या जो मैं सोचता हूँ क्या वो सही में सही है, क्या वो हंड्रेड परसेंट चीज़ सही है, इसलिए आदमी रिव्यूज़ पढ़ता है। तो Zomato Reviews जो हमारे गेस्ट हमारे बारे में लिखते हैं वो बेहद ज़रूरी हैं, चाहे वो डिलीवरी के हों चाहे वो डाइनिंग के हों, ठीक है साहब। और ग्राहक से इंश्योर करना या मेक श्योर करना कि ग्राहक हमारे लिए अच्छे रिव्यूज़ लिखे, वो बेशक पूरी तरह से हमारे हाथ में है, क्योंकि अगर हम अच्छी सर्विस, शानदार खाना ग्राहक को खिलाएंगे हर बार या फटाफट उनका ऑर्डर डिलीवर करेंगे, लबाबदार खाना, तो हंड्रेड परसेंट गेस्ट हमारे बारे में अच्छा रिव्यू लिखेंगे। और मान लीजिए अगर किसी ग्राहक ने हमारे बारे में बुरा रिव्यू लिख भी दिया किसी कारण से, रोटी जली हुई चली गई या क्वांटिटी कम आई या फिर आपके खाने में मज़ा नहीं था या आपके खाने में आज बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, तो हमारा फ़र्ज़ बनता है एज आउटलेट टीम या एज हेड ऑफिस टीम कि हम उस बुरे रिव्यू की सर्विस रिकवरी करें, उस ग्राहक को ढूंढें और उन ग्राहक को वापस जीत के लाएं सर्विस रिकवरी के थ्रू, ठीक है जी। तो Zomato Reviews बहुत अहम है क्योंकि ज़ोमैटो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो रेस्टोरेंट्स के बारे में बहुत कुछ बताता है। तो बहुत ज़रूरी है कि हमारे सभी आउटलेट्स की ज़ोमैटो रेटिंग, चाहे वो डाइनिंग की हो चाहे डिलीवरी की हो, ज़्यादा हो, 4.3, 4.5, 4.6, 4.7 की रेंज में हो। इस वक्त हमारे ज़्यादातर आउटलेट्स की delivery and dine in rating चार, चार पॉइंट दो के आसपास है। कुछ आउटलेट्स थोड़े ज़्यादा हैं, कुछ आउटलेट थोड़े कम हैं, पर हम सबको एज अ टीम मेहनत करके अपनी ज़ोमैटो डाइन इन रेटिंग और डिलीवरी रेटिंग्स दोनों को 4.5 तक लेके आना है और अगर उसके आगे जा सकें तो बहुत ही शानदार चीज़ है, क्योंकि जो ग्राहक आएंगे वो हमारे पुराने रिव्यूज़ देख के आएँगे। अगर बाकी लोग हमारे बारे में बुरा लिख रहे हैं या बुरा बोल रहे हैं जोमेटो पे, तो जो नया ग्राहक है वो शायद हमसे डर के जुड़ेगा या नहीं जुड़ेगा। ठीक है जी। तो आ, हमारा बिज़नेस और बढ़िया चलता रहे, हमारे ग्राहक और खुश हों और हमारे साथ नए नए ग्राहक जुड़ें, उसके लिए Zomato Review की अपनी अहमियत है और ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है कि हम इस पर पूरा फोकस रखें कि Zomato Reviews और साथ साथ गूगल रिव्यूज़, साथ साथ स्विगी के डिलीवरी रिव्यूज़, हर तरह से हम हमारी रेटिंग बेहतर रहे और नए नए ग्राहक हमसे जुड़ते रहें और हमारे जो जुड़े हुए ग्राहक हैं वो हमसे और खाना ऑर्डर करते रहें। तो सोशल मीडिया की दुनिया में, आज जो सोशल मीडिया की दुनिया है, YouTube, Facebook, Instagram, Zomato, Swiggy, ये सभी जो प्लेटफॉर्म्स हैं, गूगल रिव्यू, यहाँ बहुत ज़रूरी है अपनी रेटिंग को बेहतर बनाना। एक छोटा सा उदाहरण देते हैं। हमें कोई आयुर्वेद का डॉक्टर ढूंढना था, तो आयुर्वेद का डॉक्टर ढूंढने के दो तरीके हो सकते हैं। या तो अपने किसी मित्र को फ़ोन करके पूछ लीजिए कि आयुर्वेद का बढ़िया डॉक्टर कहाँ है, हो सकता है वो आपको अच्छी जानकारी दे दे। या फिर गूगल पे जाके देखिए कि आयुर्वेद के जयपुर में कौन-कौन से डॉक्टर्स हैं। तो जब गूगल आपको सभी डॉक्टर्स के नाम देता है और हर डॉक्टर के आगे एक रेटिंग होती है, तो कौन से आयुर्वेद के डॉक्टर के पास जाना पसंद करेंगे आप? पाँच सितारा वाले, 4.5 सितारा वाले या टू स्टार वाले? हंड्रेड परसेंट जिसकी, जिस डॉक्टर की रेटिंग ज़्यादा होगी हम उसी के पास जाएंगे अपनी दवाई लेने। वैसे ही अगर हमारे रेस्टोरेंट की रेटिंग और डिलीवरी की रेटिंग जोमेटो पे, गूगल पे, स्विगी पे सब जगह बेहतर होगी तो हमसे और ग्राहक आके जुड़ेंगे और हम अपने बिजनेस को और आगे बढ़ा पाएंगे। और Zomato Review अच्छा लाना हम सभी के हाथ में है, चाहे वो सर्विस वाले हों, चाहे किचन वाले हों, चाहे यूटी हों, चाहे मैनेजर्स हों। तो शानदार काम करते रहें और जोमेटो पे बढ़िया से बढ़िया रिव्यूज़ लाते रहें। Thank you, bye bye.